नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Arun Mehra और आप देख रहे हैं the cricket story. दोस्तों, भारत और इंग्लैंड के बीच में पहला टेस्ट मैच शुरू हो चुका है और पहले ही टेस्ट मैच में इंडिया ने दबंग तरीके से इंग्लैंडियों को पीट दिया है और केवल 246 रन पर 10 विकेट गिरा दिए। 64 ओवर ही खेल पाई थी इंग्लैंड की टीम और ऑल आउट हो गई। दोस्तों, भारतीय बॉलरों के तरफ से कहर बरसाया गया। पहले तो पहले के 10 ओवर में इंग्लैंड जो है तो हावी रहा टीम इंडिया के बॉलरों पर, लेकिन जैसे ही स्पिनर आए रविंद्र जडेजा और Ravichandran Ashwin आए, वैसे ही इंग्लैंडियों की बोलती क्या कहना चाहिए, एकदम पूरी तरीके से इंडियन बॉलर को सरेंडर कर दिए अपना विकेट और विकेट गिरती ही चली गई। दोस्तों, मैं आपको बता दूं, पहला विकेट जो है तो 55 रन पर आया था, लगातार विकेट गिरती ही चली गई। अट्ठावन पे 2, 60 पे 3, 121 पे 4, 125 पे 5, 137 पे 6, 155 पे 7 और एक सौ तिरानवे में 8 विकेट चला गया। दोस्तों, लेकिन यहां पर मैं एक चीज तारीफ करना चाहूंगा बेन स्टोक्स का, जिस तरीके से उन्होंने पारी को खिलाया, एक सौ अट्ठानवे रन से 246 तक ले गए पारी को और बहुत ही अच्छा बैटिंग किया, इसमें तारीफ करना चाहिए बेन स्टोक्स का। दोस्तों, मैं आपको एक बार बता देता हूं किस तरीके से इंग्लैंड ने बैटिंग किया। पहले जैक क्रेली जो है तो वो 20 रन बनाए और डकेट, जो डकेट थे और क्रेली दोनों ने मिलकर बहुत अच्छा शुरुआत दिया, 55 रन बनाए जो है तो इंग्लैंड के लिए। लेकिन इसके बाद जैसे ही दोनों आउट होते हैं, इसके बाद ओली पोप दो, उसने भी एक रन बनाया, जो रूट 29 रन बनाए, बैरिस्टो 37 रन बनाए। स्टार्ट तो सभी ने लिया लेकिन उसको बड़ा नहीं कर पाए। बेन स्टोक्स 88 बॉल में 70 रन बनाते हैं, बहुत ही अच्छी पारी खेलते हैं, लेकिन इसके बाद कोई भी बल्लेबाज जो है तो नहीं टिका, केवल बेन स्टोक्स का। बेन स्टोक्स ने बहुत अच्छी बैटिंग किया। बॉलिंग की बात करें तो भारत के तरफ से 8.3 ओवर बुमराह ने किया, जिसमें से 2 विकेट उन्होंने लिया और मोहम्मद सिराज 4 ही ओवर करे 0 विकेट लिया, 7 की इकोनॉमी से उन्होंने रन भी लुटाए। रविंद्र जडेजा ने बहुत अच्छा बॉलिंग किया है, 3 विकेट लिया है 18 ओवर करके। Ravichandran Ashwin ने भी 3 विकेट लिया है और यहां पर अक्षर पटेल को भी 2 विकेट मिला। भारत की तरफ से बहुत ही अच्छी बॉलिंग किया गया और इंग्लैंड की तरफ से उतनी ही खराब बैटिंग। दोस्तों, अभी मैच जो है तो 2 ओवर में 19 रन बना लिए हैं टीम इंडिया ने, यशस्वी जायसवाल ने बनाए हैं 12 बॉल में 18 रन और एक वाइड के तौर पर। देखते हैं कितनी रन आज इंडिया बना पाती है और हम चाहेंगे कि इंडिया की विकेट ना गिरे, जिससे अंग्रेजों को एक ही इनिंग से पीटा जाए, एक ही इनिंग से जीत दर्ज किया जाए। आप वीडियो के बारे में क्या सोचते हैं और टीम इंडिया के बारे में क्या रखेंगे? क्या इस मैच एक तरफा इस मैच को टीम इंडिया जीत पाएगा? कमेंट में एस और नो जरूर लिखिएगा और ऐसे ही वीडियो के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए।